सफर खुबसूरत है मन्जिल से भी जादा और आज का हमारा सफर उत्राकंड के एक बहुत ही खुबसूरत लोकेशन प्रिशी केश का है जो की भारत के सबसे पवित्धतीर स्थलों में से एक है गंगा किनारे पर बसे इस शहर में आपको बहुत से मंदर और आश्रम मिल जाएंगे और साथ ही आप यहां बंजी जंपिंग और रिवर राफ्टिंग जैसी एडवंचर एक्टिविटीज का आनम भी ले सकते हैं इस वीडियो में हम आपको इस शहर के टूर पे लेके चलेंगे और अगर आप भी रिशिकेश का ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आपको इस वीडियो में काफी इनफॉमेशन मिल जाएगी और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को पूरा देखने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले हमने रिशिकेश का ट्रिप स्टार्ट किया डेली से और डेली से रिशिकेश का डिस्टेंस अरॉंड 240 किलोमेटर है इस रूट पे रोर्स की कंडिशन काफी अच्छी है तो डिस्टेंस आप 5-6 घंटे में अराम से कर लेंगे और नेक्स टाइम आप जब भी रिशिकेश आएंगे तो एक कॉमन साइट जो आपको देखने को मिलेगी वो है खुबसूरट ट्राइफ उत्राखन के जंगल से और सच में ये चीज आपके ट्रिप में चार चान लगा देगी दिन भर के सफर के बाद जब हम शाम को रिशिकेश पहुंचे तो सबसे पहले हम त्रिवेनी घाट में गंगा आरती देखने चले गए एंड ट्रस्ट मी गाइस ये एक बहुत ही शानदार एक्सपिरेंस था गंगा आरती शाम को 6-7 बज़े के ब देखने के बाद हम लिफ प्री होस्टल में चले गए इसकी सबसे खास बात ये थी कि इसकी लोकेशन बिल्कुल सेंटर आफ टाउन में थी जिस कारण हमें शहर खूनने में बहुत ज़्यादा आसानी हो गई और साथ ही यहां की होस्टिंग और रूम की प्राइसिंग अपको बहुत सी रुद्राक्ष और स्टोन्स की शॉप मिल जाएंगी जहां से आप शॉपिंग कर सकते हैं और साथ ही आपको एक मुखी रुद्राक्ष भी देखने को मिल जाएगा जिसके बारे में कहा जाता है कि वो ग्यारा साल में सर्फ एक ही बार पेड पेड़ पे उ रिशी केश ने आज भी अपना कल्चर बहुत अच्छे से प्रिजर्व करके रखा है और यहाँ पे आपको एक authentic इंडिया का फिल जरूर आएगा चाहे वो artifacts की shop हो, कपड़ों की shops हो या फिर मंदिरों का architecture कुछ देर मार्केट में वॉक करने के बाद हम फाइनली लक्षमन जूला पहुँच गए और लक्षमन जूला की कहानी इस प्रकार है कि यह वही जगा है जहां पर लक्षमन जी ने गंगा नदी को क्रॉस किया था लक्षमन जूला एक iron suspension bridge है जिसकी length 450 feet है और गंगा से इसकी height around 70 feet है लक्षमन जूला की दोनों तरफ आपको प्रशाद की छोटी छोटी दुकाने मिल जाएंगी जहां से आप मचलियों के लिए प्रशाद लेकर लक्षमन जूले से उन्हें दे सकते हैं पर be careful bridge पे जादा lean न करें क्यूंकि यह खतरनाख भी हो सकता है लक्षमन जूला को पार्क करने के बाद आप टाउन की दूसरी साइट पे आ जाते हैं यहाँ पर आप सबसे पहले त्रिम्ब केश्वर मंदिर में माथा टेक सकते हैं जो की तेरा मंदिल उन्चा होने के साथ साथ विशिकेश के must visit places में से एक है माथा टेकने के बाद हम मार्केट से होते हुए राम जूला की ओड चले गए लक्षमन जूला से राम जूले का distance around 2 km है जिसको पूरा करने में आपको आदा गंटे का वक्त लगेगा लक्षमन जूला से राम जूला तक के रास्ते में आपको बहुत से म्यूजिक के शॉप्स, आश्रम्स, स्ट्रीट फूड कॉर्नर्स और नेचर पार्क्स मिल जाएंगे और साथ-साथ आपको मिल जाएगा दे फेमस चोटी वाला रेस्टरॉट जहां पे खाना खाने के साथ-साथ आप खुब सारी इंस्टाग्राम वर्दी पिक्चर्स भी ले सकते हैं चोटी वाला रेस्टरांट से कुछ ही कदम की दूरी पर आपको दिखेगा दो फेमस राम जूला एंड ट्रस्ट मी गाइस ये एक बहुत ही शानदार नजारा होने बाला है एक चीज और जो आप यहां गंगा में कर सकते हैं वो है यहां की फेरी बोर्ट राइट्स इस राइट को आप लक्षमन जूला और राम जूला दोनों ही जगा से कर सकते हैं और यह चीज रिशी केश की मस्ट तू थिंक्स की लिस्ट में आती है तो अगर आप कभी भी रिशी केश आएं तो इस चीज को कभी भी स्किप ना करें शांदार बोर्ट राइड एक्सपिरिंस लेने के बाद हम निकल पड़े नीलकंट महादेव की ओर जो की रिशी केश से 32 किलोमेटर की दूरी पर लोकेटिड है रिशी केश से नीलकंट महादेव के रोर्ट जादा अच्छे नहीं है तो आपको यहाँ पर बहुत ही केरफुली ड्राइव करना पड़ेगा लेकिन एक चीज चो आपका दिल जीत लेगी वो है यहाँ के नजारे एक साइड पर आपको आसमान से नीली कंगा बहती होई दिखेगी और दूसरी साइड पर आपको उत्राखन के उंचे-उंचे पहाड दिखेंगे रिशिकेस से डेड़ से दो घंटे की ब्यूटिफुल ड्राइव के बाद हम फाइनली पहुंच गए नीलकंट महादेव टेंपल यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है जिने नीलकंट महादेव के नाम से भी जाना जाता है ऐसा माना जाता है कि जब समुद्र मंथन के दोरान निकले काला कुट विश को पीने के कारण उनका गला नीला पढ़ गया था यह भी माना जाता है कि यह पुरानी गटना इसी स्थल पर हुई थी इसलिए इस मंदिर को नीलकंट महादेव मंदिर कहा जाता है और वर्तमान समय में जो शिवलिंग मंदिर में स्थापित है उसे खुछ शिव बगवान जी ने यहाँ पे स्थापित किया था तो अगर आप बात कर लें कि आप रिशीकेश में कब कब आ सकते हैं आप यूँ तो रिशीकेश में कभी भी आ सकते हैं क्योंकि यहां साल बर बहुत ही अच्छा मौसम रहता है लेकिन अगर आप यहां रिवराफ्टिंग का सबसे बेस्ट मजा लेना चाहते हैं तो सेप्टेंबर, अक्तूबर, नवंबर में आपको सबसे ज़्यादा फन आने वाला है लास्ट जगा जो हमने अपने रिशिकेश के ट्रिप पे कवर की वो थी दो बीटल्स आश्रम जो की राजाजी नैशनल पार्क के अंदर स्थित है माना जाता है कि बीटल्स ने इस आश्रम में रहने के दोरान 40 काने लिखे थे जो उन्होंने बाद में अपनी फेमस एल्बम वाइट एल्बम में पेश किये और अगर आप भी रिशिकेश का ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो डीटल्स आश्रम हमेशा आपकी विस्ट लिस्ट में होना चाहिए तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें और अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट हो रिशिकेश की ट्रिप को लेके तो आप हमें कमेंट सेक्शन्स या फिर हमें इंस्टाग्राम पर डियेम करके पूछ सकते हैं